आज हम बनाएंगे भीले स्टाइल देशी जिकेन विट्टी के बर्तन में और लक्डी के चुले में कड़ाई हमारा बहुत अच्छे से गरम हो गया है अब हम इसमें सोर्सो का तेल ले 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 दें प्रॉच भीजेर ले देल हमारा बहुत अच्छे गरम हो गया है अब हम इसमें रिड़ेंगे डाल जिए और अफ़लाइजी में जद्से अब हम इसमे डाल लेंगे कटा तो स्टावर्च ₹ अब हम इसमें डालेंगे कटा तलऑर्च ₹ अब हम चिकन को थुड़ा सा नारिनेट कर लेते हैं अब हम डालेंगे सकते नुट इसको कर्लिप पेष्ट अगोसर नीकित कर न sollten औल स्थिसे पेस्पूर में पोल्लार तंतर जीरा पेस्ट कर बिदेंगे त्योंगे डियो पेस्ट हाप तीस्पूर निया वाग पेस्ट हाप तीस्पूर तॉर्मरिक पावडर हाफ टी स्पूल रेड चिली पाउडर हाफ टी स्पूल सॉल इसको हम अच्छे से मिक्स करें ओन्यों हमारा अच्छे से फ्राइब हो गया है अब हम इसमें बाकी सारा मसाला आठ कर देंगे सब्सक्राइब हम डालेंगे दो बड़े चामच ओन्यों पेस्ट दो चामच गार्लिक पेस्ट दो चामच अध्रक पेस्ट एक बड़े चामच जीरा पेस्ट ग्रीन चिली हाप टीश्पूल टॉर्मरीक पाउडर हाप टीश्पूल रेड चिली पाउडर नमक स्वार्थ के ऊचे अब हम मसाले को अच्छे से फ्राइब करेंगे मसाला हमर अच्छे से फ्राइब हो रहा है अब हम इसके डालेंगे एक बड़े टमाटो का प्यूरी अब हम इसके अच्छे से फ्राइब कर लेंगे मसाला को हम अच्छे से फ्राइब करेंगे जब तक किस से ओयलना निकल जाएब मसाला अभी हमारा बहुत अच्छे से फ्राइब हो गया है और बहुत अच्छ खुस्पू आना सुरू हो गया है ये खुस्पू ग्यास में अगर हम खाना पकाथे हां तो नहीं आता है जो चुला में बन रहा है तो इसका जो हुस्पू है अब हम इस्ने आड़ करेंगे आलू और दो हो प३टे है कोपीता पोपीता हमें यहां पर इस ग्रीय डाला है क्यूंकि डेशी चिकेन है क्युंद के डालनेसे देशी चिकेन बहुत अच्छी से बॉइल भी हो अजयमेख आच्सेसे मिख्सेरे, अजयमेख गणापी झाले लिए आच्सेमी झाले, अजयमेख लिए लोगी है? अबनावे लगा लिए कर अग्साद लिए बताव अब इसको थोड़ा से हम ढग देगे, क्योंकि देश सी चिकन है तो ये थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा पकने के लिए अब हैं। फांच से दस मिनिट हो गया है और हम अब चिकन को थोड़ा चेक करने तो है। अभी मैंने यहाँ पर एक ग्लास गरम पानी आड़ कर दिया है गरम पानी आड़ करने के बाद अब हम इसको और पुष्टाइब अच्छे से पका लेंगे अभी चिकेन को हम चेक कर लेते हैं अभी हम इसके उपर थोड़ा सा धन्या बता दर्मिसिंग कर देंगे अभी हमारा देशी चिकेन विलेश टाइल रेडी है खाने के लिए आप इसको राइस और रोटी के साथ खा सकते हैं मेरे वीडियो आपको पसंद आये हो तो लाइक करिए आप मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को दबाईए मेरे आने वाले वीडियो पाने के लिए थेंक्यू